भारत में कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सीजन की कमी के कारण काफ़ी मौतें हुई हैं। भारत की ऑक्सीजन की समस्या को देखते हुए नासा ने 10 ऐसे पौधे बताए हैं जिनके द्वारा ऑक्सीजन की कमी को दूर किया जा सकता है। ये पौधे वातावरण को पूरी तरह साफ कर देते हैं, जिस कारण हमारे फेफड़ों यानी लंग्स को 100% ऑक्सीजन मिलती है। यदि आप होम आइसोलेशन में हैं और आपके आसपास ये पौधे हैं तो आपको ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी। तो आइए जानते हैं इन रूम प्लांट्स के बारे में। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, कुछ पांच पौधों की जानकारी हम अपने पिछले वीडियो में कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी पांच पौधे हम इस वीडियो में बताएंगे। Areca पाम बाकी पौधों की तरह ये भी वातावरण की कार्बन डाइऑक्साइड लेकर ऑक्सीजन छोड़ता है। ये पौधा अपने आसपास हवा में मौजूद विषैले रसायनों को सोख लेता है। ये हल्की रोशनी और बेहद सीमित पानी में भी उग जाता है। गरबेरा डेज़ी सबसे सुंदर होम प्लांट्स में आमतौर पर सजावट के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। ये पौधा रात में भी ऑक्सीजन बनाता है। ये भी वातावरण से विषैले रसायनों को सोख लेता है। इसे सूरज की सीधी रोशनी की भी ज़रूरत होती है, इसीलिए इसे ऐसी ही जगह पर रखना चाहिए जहां इसे कुछ घंटे सीधी धूप भी मिले। इस पौधे की मिट्टी को नम रखना होता है, इसके लिए इसको नियमित रूप से पानी देना होता है। चाइनीज़ एवरग्रीन्स ये लोगों के घरों में मिलने वाला सबसे आम पौधा है। ये कम रोशनी में पनपता है। बड़ी बड़ी पत्तियों वाला ये पौधा वातावरण को साफ करता है। इसे बेहद कम देखभाल की ज़रूरत होती है। इसे कभी-कभी ही पानी देना पड़ता है। पालतू जानवरों के लिए इसके पत्ते विषैले साबित हो सकते हैं। ब्रॉड लेडी पाम इसे बैम्बू पाम के नाम से भी जाना जाता है। ये एक ऐसा रूम प्लांट है जो क्लीनिंग प्रोडक्ट्स में पाए जाने वाले अमोनिया को सोख लेता है। इसके अलावा ये पौधा आसपास के वातावरण को भी साफ करता है। इस तरह ये हमारे आसपास मौजूद हवा को न केवल साफ करता है बल्कि उसमें ऑक्सीजन भी घोलता रहता है। सीधी धूप से इसके पत्तों का रंग फीका पड़ जाता है, इसीलिए इसे शेड की ज़रूरत होती है। गर्मियों में इसे पर्याप्त पानी देना जरूरी है। आमतौर पर इसे रोज पानी देना चाहिए।
वीपिंग फिग, ये महारानी विक्टोरिया के समय से ही काफ़ी पसंद किया जाने वाला रूम प्लांट है। ये कार्बन डाइऑक्साइड को तेज़ी से सोखकर ऑक्सीजन रिलीज करता है और भी कई तरह के विषैले रसायनों से आसपास के वातावरण को साफ करता है। इससे पालतू जानवरों को एलर्जी भी हो सकती है। इस पौधे को आराम भी चाहिए होता है, यानी आमतौर पर सर्दियों में सूख जाए तो भी इसे खाद या पानी नहीं दी जाती। तो दोस्तों, ये हैं वे 10 रूम प्लांट्स जो आपके आसपास का वातावरण साफ करके आपको 100% ऑक्सीजन देंगे, जिससे आपका ऑक्सीजन लेवल मेंटेन रहेगा और आपका गिरा हुआ ऑक्सीजन लेवल भी नॉर्मल हो जाएगा। 5 रूम प्लांट्स के बारे में हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था और बाकी 5 इस वीडियो में बताए हैं। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मकसद केवल इतना है कि अब आप भी कोरोना के बदलते रूपों से लड़ने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि वो अपने रूप बदल बदल कर आतंक मचा रहा है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।